हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है Abdul और आप देख रहे हैं talk with Abdul YouTube channel. आज की अपडेट अगेन CSIR के एक और ऑर्गेनाइजेशन CSIO की तरफ से है और यहाँ पे हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या यहाँ पे वैकेंसी है, कौन अप्लाई कर सकता है और आपको यहाँ पे फीस बिल्कुल नहीं भरनी है, एग्जाम होने के चांसेस भी बहुत कम है। तो डिटेल में डिस्कस करेंगे, मैं आपको बताऊंगा सिलेक्शन प्रोसीजर, सारी चीज़ें। और अगर आप पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना अगर आपको career guidance and latest job updates के वीडियोस चाहिए। और सेटअप कैसा लग रहा है ज़रूर बताना, मैंने चेंजेस किया, आप लोगों ने कहा था कि थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है, चेंज कर दो, तो अभी थोड़ा चेंज किया है, अभी भी बाकी है, लेकिन कमेंट करके ज़रूर से बताना। इसी के साथ हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक का बटन जरूर से प्रेस कर देना, टारगेट रखते 5000 लाइक आप कंप्लीट कर ही दोगे। और यहाँ पे आपको मैं याद दिलाना चाहूंगा, Prelims Package में हमने 2000 Practice Questions को ऐड कर दिया है ताकि आपकी प्रिपरेशन और अच्छे से हो जाए। और Prelims Package अभी ऑफर में है जहां पे एप्टीट्यूड एंड Reasoning दोनों आपको कंबाइंड कोर्स मिल रहे हैं, वो भी 1500 में, जहां पे वैलिडिटी 6 + 2 मंथ्स मतलब 8 मंथ्स की आपको वैलिडिटी मिल जाएगी। क्या क्या इसमें और भी हमने प्रोवाइड किया है इस वीडियो को देख लीजिए, डिटेल में मैंने डिस्कस किया हुआ है Practice Questions क्या है और क्या ऑफर है, जरूर से चेक कर लेना। और अगर एनरोल करना चाहते हो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और इसकी लास्ट डेट 30 September है, तो जल्दी से एनरोल कर लेना। अब अगर बात करते हैं तो यहाँ पे CSIO में कौन अप्लाई कर सकता है। देखो यार, अप्लाई मैं यहाँ पे पूरी लिस्ट पढ़ूंगा, इससे अच्छा एक स्क्रीनशॉट डिस्प्ले कर रहा हूं, जितनी भी ब्रांचेस है वो सारी अप्लाई कर सकती है। अगर मैं यहाँ पे कहूँ तो मैकेनिकल भी आ रहा है, कंप्यूटर साइंस भी आ रहा है, इलेक्ट्रिकल भी आ रहा है, इलेक्ट्रॉनिक्स भी आ रहा है, VLSI आ रहा है, फिर यहाँ पे एनवायरमेंटल केमिस्ट्री, एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग, ये सारे आपको दिख ही रहे होंगे, ये ब्रांचेस अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम इसके अलावा की बात करते हैं तो यहाँ पे अगर आपने मास्टर्स डिग्री नेचुरल या फिर एग्रीकल्चर साइंस में किया हुआ है तो सबसे पहला Project Associate 1 जिसमें आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास बैचलर्स डिग्री इंजीनियरिंग की कोई भी हो आप अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे आपको मिल जाएंगे 25,000 प्लस HRA अगर आपने कोई एग्जाम क्रैक नहीं की है, क्वालिफाई नहीं की है। और मान लो आपने गेट क्वालिफाई किया है, सिर्फ क्वालिफाई किया है, या फिर यूजीसी नेट क्वालिफाई किया है, तो आपकी सैलरी रहेगी, स्टाइपेंड आपका रहेगा 31,000 प्लस HRA। लोग कहते हैं क्वालिफाई करने का कोई बेनिफिट नहीं होता है, लेकिन ऐसे छोटे छोटे बेनिफिट तो मिलते रहते हैं। आगे अगर बात करते हैं Project Associate 2 जो आपके काम की वैकेंसी है, लेकिन एक्सपीरियंस है तो हम उसके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे, सिर्फ इमेज रख दिया है, आप चेक कर लीजिए। अब यहाँ पे दूसरा टेबल है जिसके अंदर प्रोजेक्ट वाइज वैकेंसी है। तो देखो सबसे पहला प्रोजेक्ट है CSIR project, जहां पे Project Associate 1 की वैकेंसी है। आप क्वालिफिकेशन देख सकते हो, डिजायरेबल में इन्होंने कहा है कि अगर गेट यूजीसी वाला क्वालिफाइड बंदा होगा तो उसको हम ज्यादा प्रेफर करेंगे, या फिर एकेडमिक्स अच्छे होंगे उनको ज्यादा प्रेफर करेंगे। तो समझ में आ रहा होगा कि क्या ये कहना चाहते हैं डिजायरेबल में। और तो बहुत सारी चीजें कही है, लेकिन ये दो पॉइंट सब में कॉमन मैंने देखे है।
सैलरी का स्ट्रक्चर सेम रहेगा, 31,000 प्लस एचआरए जिन्होंने यूजीसी या गेट को क्वालिफाई किया है, या फिर 25,000 प्लस एचआरए जिन्होंने कोई क्वालिफाई नहीं किया हुआ है, वो भी अप्लाई तो कर ही सकते हैं। और अगर आगे बात करते हैं तो उसी में Project Associate 2 की वैकेंसी है, जहां पे सेम यहां पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगेन बात वही आ जाती है कि आपका यहाँ पे थोड़ा बहुत डिजायरेबल में वो चीज़ें ज़्यादा मांग रहे हैं और Project Associate 2 थोड़ा सीनियर लेवल पोजीशन हो जाती है, तो वहां पे जो सैलरी रहेगी वो 28,000 रहेगी विदाउट एनी क्वालिफाइंग एग्जाम। अगर आपने कोई भी एग्जाम क्वालिफाई नहीं किए तो आपकी 28,000 प्लस एचआरए, और अगर किया है तो 35,000 प्लस 16% एचआरए इन्होंने कहा हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करते हैं तो दूसरा प्रोजेक्ट है, लेकिन उसमें इन्होंने पीएचडी होल्डर्स को मांगा है, वो भी माइक्रोबायोलॉजी बायोटेक्नोलॉजी। अगर आपका कोई दोस्त है तो उसको आप शेयर कर सकते हो। आगे आपके काम की वैकेंसी उसके अंदर अगर हम बात करें तो वो है Project Associate 1, जो कि प्रोजेक्ट मैं आपको बता देता हूं कौन सा है। तो प्रोजेक्ट यहाँ पे है United States India Science and Technology Endowment Fund, ठीक है, वो प्रोजेक्ट के अंदर आप अप्लाई कर सकते हो। नाउ मैं प्रोजेक्ट के नाम इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अप्लाई करते टाइम आपको लिखना होगा कि कौन से प्रोजेक्ट के अंदर आप अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। अलग अलग प्रोजेक्ट के लिए अलग अलग एप्लीकेशन आपको भेजने रहेंगे, वो मैं बताता हूं कहां किस तरह से भेजने हैं, ठीक है। तो यहां पे इन्होंने कहा हुआ है 31,000 प्लस एचआरए, 25,000 प्लस एचआरए, वो एग्जाम वाला, एग्जाम क्वालिफाई वाला 31,000, विदाउट एग्जाम 25,000। और कौन सी कौन सी ब्रांच, तो उसका मैं स्क्रीनशॉट यहाँ पे डिस्प्ले कर देता हूं, वो ये ब्रांचेस अप्लाई कर सकते हैं। नाउ आप कहीं पे भी अप्लाई करो, कुछ भी करो, लेकिन अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए कोई ऑनलाइन फॉर्म नहीं भरना है, कोई फीस नहीं भरनी है। करना क्या होगा, यहाँ पे एक एप्लीकेशन फॉर्म जो है इनका खुद का, वो आपको फिल करना होगा और उसको आपको सेंड करना है मेल पे। लेकिन सिर्फ एप्लीकेशन नहीं, साथ ही साथ आपको यहाँ पे educational qualification, date of birth अगर कैटेगरी लगती है तो वो, और उसके साथ साथ यहाँ पे ये सारी चीजें जो है, ये सारी चीजें ध्यान रखना, यहाँ पे ये सारी चीजें जितने भी सर्टिफिकेट्स है और आपका एप्लीकेशन फॉर्म, उसको सिंगल पीडीएफ में बनाना है। सिंगल पीडीएफ, एक ही पीडीएफ होनी चाहिए, ठीक है, अलग अलग मत सबमिट करना, हो सकता है रिजेक्ट हो जाए। और उस सिंगल पीडीएफ का नाम क्या रखोगे आप, आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो वो अंडरस्कोर आपका नाम underscore date of birth dot PDF, date of birth, date, month and year, इस फॉर्मेट में स्क्रीनशॉट दिख रहा है। ये सारे पॉइंट्स ध्यान में रखना। कहां भेजना है, मेल करना है आपको प्रोजेक्ट लीडर को, उनका मेल आईडी भी इन्होंने दिया है जिसका स्क्रीनशॉट मैं डिस्प्ले कर रहा हूं, वो आपको भेजना है। और सब्जेक्ट क्या रखोगे मेल का, application for the position of, name the position, फिर उसके साथ साथ एडवर्टाइजमेंट 3222020, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट 32020 वो सेम ही रहेगा आप सबका, लेकिन जो नेम ऑफ पोजीशन है वो आपको डिसाइड करना है, आप क्या, आप कौन से में अप्लाई कर रहे हो, समझ में आ रहा है। तो ये सारी चीजें मैं इसलिए बता रहा था कि ये आपको जरूरत पड़ेगी अप्लाई करते टाइम। ये गाइडलाइंस को ध्यान रख के अप्लाई करना हो सकता है यार, अगर इसके अलावा करोगे तो कोई आपको आंसर भी नहीं करेगा। अब देखो ये आपको कब तक भेजना है, अक्टूबर फर्स्ट 5 बजे से पहले या 5 बजे तक आपको यहाँ पे भेज देना है। आपके पास 7 से 8 दिन का टाइम है। और कहीं पे भी हार्ड कॉपीज नहीं भेजनी है, ठीक है, कोशिश भी मत करना, हार्ड कॉपीज की बात नहीं की गई है। अब आगे बात करते हैं कि यहाँ पे आगे का सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा। मान लो आपको शॉर्टलिस्ट किया गया, इन्होंने क्लियरली कह दिया है कि अगर बहुत सारे एप्लीकेशंस हो जाएंगे तो हम percentage wise, academic percentage wise यहाँ पे सिलेक्शन करेंगे, और कम होंगे तो हम सीधा इंटरव्यू कंडक्ट करेंगे, और हो सकता है परसेंटेज नहीं तो रिटन एग्जाम कंडक्ट कर सकते हैं, लेकिन वो बहुत ही कम केस में होगा, परसेंटेज से फिल्टर आउट कर दिया जाएगा, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि टाइम नहीं है और सेंटर्स ये सब ये सब कोई नहीं करता है, और टेम्पररी पोस्ट है तो इस चीज़ का भी ये लोग ध्यान रखेंगे, परमानेंट तो है नहीं, ठीक है। ये चीज़ मैं बताना भूल गया। CSIR की सारी वैकेंसीज अभी टेम्पररी आ रही है, तो लेकिन अभी जॉब से मतलब है और अच्छी खासी सैलरी आपको मिल रही है। आगे बात करते हैं तो इनके कुछ क्राइटेरियाज है, जैसे कि आपको यहाँ पे सिक्योरिटी डिपॉजिट देना होगा आपके पंद्रह दिन के स्टाइपेंड का। मान लो सिलेक्शन हो गया, उसके बाद आपको पंद्रह दिन का सिक्योरिटी डिपॉजिट आपका स्टाइपेंड देना होगा, जो कि रिफंडेबल है, वो रखेंगे नहीं। मतलब पच्चीस हज़ार सैलरी है तो साढ़े बारह हज़ार रुपये आपको पे करने होंगे, वो रिफंड हो जाएंगे। कब होंगे वो नहीं बताया हुआ है, लेकिन बाद में वो रिफंड हो जाएंगे, हो सकता है सिक्योरिटी के लिए रखे, ठीक है। सो ये चीज़ इन्होंने पहले से ही बता दी है। सो ये कुछ चीज़ें हैं जिसको आपको देखना है और ये मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इस रिक्रूटमेंट की। आप चाहो तो सारी चीज़ें वापस से एक बार वीडियो देख लीजिए। अगर अप्लाई सीरियसली कर रहे हो तो सारी चीज़ों को ध्यान में रख के अप्लाई करना। फीस कहीं पे नहीं, कोई इस इनके नाम पे फीस आपसे मांगता है जवाब मत देना, ठीक है ना। और यहाँ पे अगर आपको Prelims Package में एनरोल करना है तो जल्दी से कर लो। 1500 में आपको, और अभी हमने 2000 क्वेश्चंस Practice Questions को ऐड कर दिया है, तो अभी तो यार बहुत ही बढ़िया हो गया है आपकी प्रिपरेशन। एप्टीट्यूड एंड Reasoning के लिए आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ। तो यार जल्दी से एनरोल करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है। एंड वीडियो अगर समझ में आई, आपका कोई दोस्त है बायोटेक्नोलॉजी वाला तो उसको ये वीडियो शेयर कर सकते हो और उनको भी बता सकते हो। बाकी अगर कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आई हो तो कमेंट करके ज़रूर से बताना। मैंने ऑलमोस्ट सारे आंसर्स आपको दे दिए हैं, जो भी आपके दिमाग में क्वेश्चंस अगर आता है वो सारे आंसर्स है। वीडियो को एक बार ज़रूर से देखना। सो, इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।